है अज़ दोस्तों में मैं मैं आश्यो टेकपोड रहे हैं अपको बहुत स्वागर है और आज में लेकिए अपने बहुत ही कमाली के टेक्टियूस आप इंसे काफी लोग मुझे से कुश्टन रूप उस बजट के अंदर एक स्मार्टफोन बताओ जो मैं करी सका हूं तो मैं स सब्सक्राइब कर देना तो अब बिना के जरी के शुरू अब हमें अपकमिंग स्मार्टफोन में शायद 64 मेगा पिक्सल का सेंसर लाउंच हुआ था उससे आप 12 मेगा पिक्सल की बहुत अच्छी एज़ी फोटोस क्लिप कर सकते हैं इस साल 64 मेगा पिक्सल की वेज़े से ह अब बॉइंट एट माइक्रो मेटर का सपोर्ट होगा जिसमें सामसार अबने अब अब इसके प्लिक कर पाएंगी प्लस अब इसमें फीचर अप्टू 4 टी अपिस जो रिली में कमाल की बात है उपो के रिल्मी एक्स में शायद हमें इंडिस्प्रेंगर्प्रिंट स्कैनर इसले कंया देखने का मिल सकता है इस इसमें डॉट एम्ट Has anyone सेंसर puts दूसर होगा और इन फिली में कहिंसे Octagor processor होने वाले है और इसका base variant start होगा वो 4GB से start होगा और कोई information और leaks वगर इसके सामें नहीं आई है May 15 को इसकी global launch है और उसमें हमें इसके exactly साथ ही features पता चल जाएंगे यह basically एक mid-range smartphone होने वाला है जिसे शायद इंडिया में हम K20 Pro के नाम से जानेंगे Oppo ने अपना F11 Pro का निया storage variant पे launch कर दिया है और वो आप लोग Amazon से खरी सके है description में आपको इसके link मिल जाएगा इसमें हमें 1000 रुपे जादा में 64GB से सीधा 128GB वाला variant खरी सकते है जो रेली में कमाल की बात है Oppo F11 Pro 6GB, 64GB वाला आप लोग 25,000 में खरी सकते है बट अब सिरफ 6GB, 128GB वाला हम लोग 26,000 रुपे में करी सकते हैं जो रेली में कमाल की बात है वहीं Oppo का F11 Pro Avengers Edition है वो हम लोगों को 28,000 में मिल जाता है almost same specs है 6GB, 128GB मेरे जाब से तो Oppo ने ये वाला जो वेरेंट हो बैले लाँच इससे नहीं किया क्योंकि वो सेल बनाना चाते थे क्योंकि 25,000 रुपे में अगर हम और भी किसी ब्रैंड का फोन खरीदेंगे तो में 6GB के साथ 128GB स्टोरे सो देखने को मिली जाती है तो ये शायद उन्होंने एक ट्रिक के लिए है मार्केटिंग के अंदर बट रेली में जो ये वाला फॉन लाँच हो है मुझे इसके स्पेक्स हो गए रहा है देखके इस बुजट के अंदर रेली में काफी अच्छे लगे अगर आप खरीदना चाहते है तो नीचे ट्रिस्क्रिप्शन आप उसके लिंक में जाएंगे लोगों होगा उस लोगों में ही आप लोगों को इन डिस्प्ले फिंगर्पिंट स्कैनर देखने को मिलेगा जो रेली में एक नई चीज है और मुझे काफी अच्छा लगा और मैं काफी तैम से ऐसा कुछ चाहता भी था कि लोगों के पीछे कुछ हो तो आप मुझे कॉमे में जरूरू पताना है कि यह वली चीजा को कैसी लगी प्लस इसमें में एक्जिनोस को शायद प्रोसेशर देखने को मिलेगा अब यह एक्जाक्ट लीक सामने नहीं आया है बट इस पेक प्राइजिंग के साब से इसका बेस बेस्ट बेस्ट स्टार्ट होगा 128 GB स्टोर साथ इसकी प्राइजिंग हमें शायद 23 से 25 अवर के वीच में देखने को मिल सकती है इसके लांच में 15 को है तो सारे के सारे जो इसके वाइबरेशन को सेट करना चाहते हैं कॉल्स पे मेसेज़िस पे टैप पे हैप्टिक फीडबैक बेसिकली इन सारी चीज़ों आप इसको कंट्रोल कर पाएंगे और इस वाली मोटर की बज़े से और भी काफी इंप्रूब्मेंट होने वाले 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 वेरियंट में और इस स्मार्फोन जैनफोन 6 की जो स्पेसिफिकेशन से उसको ट्रोट पर कंफर्म कर दिया अभी कुछ दिनों पहले और इसमें स्नाप्रजन का 855 प्रॉसर साज देखने को मिलेगा तीन वीजेंट में लांच होगा 6GB, 8GB और 12GB और इसमें नोट्रिफिकेशन LED, आडियो जैक, स् सिम कार्ट के लिए और भी बहुत ही कमाल के फीचर से इसकी प्राइजिंग अभी पता नहीं चलिया और इसमें शायर ट्रिबल कैमरे सेटप भी देखने को मिल सकता है, सैमसंग अपने A-Series के दो अफोर्डिवल स्मार्टफोन को और भी ज्यादा अफोर्डिवल कर रहा है अब आप लोग A7 और A9 जो 2018 के मॉडल्स हैं उन दोनों ही फोन के दोनों ही स्टोरेज वेरियंट्स को तीन दीन हजार रुपे कमे खरीज सकते हैं मतब अगर एक फोन का जो स्टोरेज वेरियंट 19,000 का था तो अब आप लोग वो सिर्फ 16,000 रुपे खरीज सकते हैं और ये इनका शायद सेकेंड या थर्ड प्राइस कट है जो रेली में कमाल की चीज़ है ये और भी ज़्यादा सस्ता होता ही जा रहा है क्योंकि Samsung शिफ्ट कर रहा है अपनी A-Series को मिडरें स्मार्टफोन से बजट स्मार्टफोन में कनवर्ट करने के लिए और इसमें शायद हमें और भी अलग अलग वेरेंट्स में और भी शायद जादा प्राइस कट देखने को मिले आगे फ्यूचर में वीव वाइफ 15 जो ट्रिपल केमरे सेट अप के साथ आता है वो हमें शायद इंडिर मार्केट में बहुत ज़दी देखने को मिल सकता है इसकी प्राइसिंग सिरफ दस से पंदराइस अपर के बीचर में देखने को मिलेगी इसमें 5000 एमेच की बैटरी मिलेगी जिसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट पोलेगा जो रेली में कमाल की बात है प्रिपल के अदर जो डिस्प्ले होगी वह 6.3 इंच की होगी और इसकी प्राइसिंग 10 से पंद प्राइस अब आप